हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चेनल दिपल मोहित सिंधव आज हम रेड मिर्ची का अचार बनाने वाले हैं यह बहुत ज़्यदा सिंपल है बनाने में और तिष्ट ही इतना ही लगता है तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं इसके लिए मैंने यहाँ पे ले लिया है 300 जितना रेड मिर्ची और इसे मैंने थोने के बाद अच्छे कपड़े से पोच लिया है याद रखे इसमें जराबी पानी या मॉइस्टर नहीं रहना चाहिए उसके बाद मैंने यहाँ पे मसालों में ले लिया है एक निम्बू का रस तीन बड़े चमच जितना ओयल राई सारे डंठल निकलने के बाद यहाँ पे मैंने यह जो मिर्ची है उसको हम लोग इस तरह से काट लेंगे उसका बीज नहीं रहना चाहिए आप भी इस तरह से सारे मिर्ची को काट लीजिए अगर आप चाहे तो इससे बड़े भी पार्ट बना सकते हैं या छोटे भी बना सकते हैं मैं यहाँ पे इतने इतने पार्ट बना रही हूँ अगर आप किसी भी पराठे या भाकरी या किसी भी चीज के साथ इसे सव कर दो तो ये बहुत ज़्यदा टेश्टी लगता है और ये जल्दी बिगड़ता भी नहीं है और तुरंद फटाफट से बन जाता है तो हमारी गुजराती फेमिली में तो अगर आप बहुत सारे घर में चले जाओगे तो ये हमें मिलता ही मिलता है तो सारे मिर्ची को हम लोग ने इसे काटके एक बड़ा बाउल ले लिया है उसमें ट्रांसफर कर देंगे आप थोड़ा बड़ा ही बाउल ले लिए चीए क्योंकि इस से आपको सारी चीज़े हैं वो मिक्स करने में थोड़ी आसानी रहेगी उसके बाद हम मसाला डालना स्टार्ट करेंगे तो मैंने यहाँ पे एक चम्मच जितना हल्दी पाउडर डाल दिया है सौफ डाल देंगे, अजवाई डाल देंगे, सौफ अगर आप चाहे तो थोड़ी ज्यादा भी डाल सकते है राई और मेथी का कुरिया है, वो में दो बड़े चम्मच जितना डाल रही हूँ अचार में नमक थोड़ा ज्यादा ही पड़ता है, तो हम यहाँ पे दो बड़े चम्मच जितना मैंने नमक डाला है निम्बू का रश जो मैंने ले लिया था, वो भी एक निम्बू का रश डाल दिया है तीन बड़े चमच जितना ओयल डाला है ओयल मैंने गरम करने के बाद ठंडा कर लिया है अब इन सारी चीज़ों को हम लोग mix कर लेंगे इस तरह से अच्छे से mix होने के बाद मैंने यहाँ पे काच की जार ले ली है काच की जार में अच्छा रेखते हैं तो वो ज्यादा अच्छा रहता है वो जल्दी बिगड नहीं चाता है तो मैं काच की जार यूज कर रही हूँ काच की जार मैंने यहाँ पे धोने के बाद अच्छे कपड़े से पोचने के बाद दस मिनिट तक उसको सन के प्रकाश में मैंने उसको रख दिया था तो वो अच्छे से ड्राइ हो गई है उसमें जराबी मॉइस्चर नहीं रहना चाहिए नहीं तो आपका आचार बिगड़ चाहेगा तो ये मेरा आचार रेडी हो चुका है इसे मैं एक दिन नॉर्मल टेंपरेचर पे रखोंगी और बाद में फ्रीज में रख दूँगी अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक, शेर और सब्सक्राइब और आपका आचार कैसा बना है वो मुझे कमेंट करके जरूर बताना झाल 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 झाल